कि यह है क्लास लेंन का बियलोजी इकश्करिटरी सिस्टंम। जो किडनी है में ओर्गन है इकश्करिटरी सिस्टंम का या या यूरेंफॉरमेशन या ब्लड के कीडिनी प्रॉपर überhaupt काम निंक रखेट हैं तो उसे सोता है कीडिनी नडो है नंबर में 2 है मतलब एक पर केडिनी है नंय ह Kenneth है उसज़ा करता है nem को हूं कि अज़ काम करते हैं तो कॉस से विल्टनी से करते हैं अच्छे चीज़ा है जो यॉरॡ़ से पार आ जाते हैं, तो urine formation होता है kidney में, तो kidney की unit है nephron, nephron one million complex tubular structure होता है एक हर kidney में, दो kidney है, उनके unit, nephron जैसे cell unit है body में, ऐसी kidney unit है nephron, nephron के functional unit, इस nephron के दो पार्ट है glomerulus and adrenal tubules, यह glomerulus, इसके यहां से blood आ रहा है, और यहां से चंद के जा रहा है, तो यहां सारी चीज़ी यहां हो रही है, फिर आगे है tubules glomerulus, जो एक tuft of capabilities, capabilities का गुच्छा है, farmed by the afferent arterioles, glomerulus के अंदर जो आर्टियोल पर लेके आ रही है, वो है afferent arterioles, जो लेके जारी वो efferent arterioles है, यह जो लेके आ रही है, इसका diameter जाता है, बड़ा है, जो लेके जारी है, उसका छोटा है, इसलिए आपर pressure लगता हो रही है इसलिए फिल्टर होता है, बलड, तो afferent, यह वाली है तो लेके आ रही है, और यह वाली लेके जारी, efferent, बलड को, glomerulus, एक tuft of capabilities है, formed होता है, बाइदा, efferent arterioles, glomerulus, यह गुच्छा टैप कोई ही, यह गलो, यह ही glomerulus है, इसमें यह afferent arterioles में बार ही बलड लेके आ रही है, यहां गुच्छा सबन दाता है, blood from the glomerulus is carried away by efferent arterioles, afferent लेके आ रही है, इसमें बलड, ठीक, बीच में हो रहा है, blood filter, और filter हो के पर अंदर आता है, वो tubules में, बाइद कैपसूल के आ है, वो capsule double-walled, कपलाई के structure, यही बाइद कैपसूल है, बाइद कैपसूल इन-close करता है, गलो-मेरलस, बाइद कैपसूल के अंदर है, इन- blood filter हो रहा है, और filter हो के टीछ चला जा रहा है, और यहां से जो काम की चीज़ें, बाइद कैपसूल हो जाती है, जो एक खराब चीज़ें उन्हों, urine की फाहम में बाहर, एक्सक्रेट करते जाते हैं, गलो-मेरलस, अलॉग विद बामन कैपसूल इसा कहते है, मैलपिगन बोड़ी या रिनल कैपसूल, गलो-मेरलस और बामन कैपसूल, इन दो नमें लाएक के लाके कहलते हैं, में मलपीऑन बोडी मतलब यह इस्ट्रेंट चोंट ऑफ यह वाला इस्ट्रेंट और सब आर्टियोल यह आफेंट लेकर आ रहे है? यह दुसारा स्ट्ट्चर जे और विधान केप्सूल या मेल पिगन बोडी या रिनल चैप्सूल उसके बाद तुपिल कंट्री होते हैं देखो हो किट्नी है in human में one pair, 2 दो किट्नी है , किट्नी की नटे नैफ्रॉन, नैफ्रॉन में है Glomerulus, और Glomerulus मतला है जहां पर बलड फिल्टर हो रहा है, इस तरह का जो इस तरह हो गाए, यह इसमें एक साइड से ब्लड आएगा दूसरे साइड से ब्लड जाएगा जो लेकर दियामेटर बड़ा आएक जो लेकर जारे उसका छोटा है जिसे बीचे प्रेसर लएगा और फिल्टर होके नेफरोन हो जाएगा नेफरोन में पीसीटी आ गये है तुबूल है तो यहां जो हो दूरी चीज़ें है तो पहली प्रोक्सिमल कोले ट्यूप में कर दूल हो पार प्रॉक्सिमल को न देड ट्यूप पि mess निचे केन वाली असेंडिंग नीचे वाली डिसेंडिंग और उपर दाली असेंडिंग फिर यहां है यह ग्लोमेरलस तो यह handy lobe है, यह PCT है , यह DCT , यह collecting duct है , तो handy loop को यह वाला structure है , तो नीचे आने वाला structure है , descending handy loop , handy loop और यह उपर वाला ascending handy loop , तो यहा blood filter होके आया है , filter के सब्छाड़ प्रैसर से फिल्टर होगा है , क्योंकि जो लेख यारे blood उसका diameter बढ़ा है , और जो लेख यारे उसका diameter मतला है वो बतलब आई पाई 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 तो यह प्रेसर बन रहा है इस मज़े से वो फिल्टर हो रहा है ब्लाड DC टूपन हो रहा है कहा है collecting duct में collecting duct में urine बन गया है PCT का काम किया है PCT लाइन भाई PCT पाद ले प्रोक्सिमल कोनले टूबल मतलब यह वालदा इसे बाद यह हैँ ले लोफ यहां से शुरूआ जाती है यह ली लोफ ए तो PCT लाइन भाई सिंपल की डूटर ब्रस ब्रस पाऊर्डर अपिति लिहां PCT जो लाइन रस पाउर्डर है उसके अंदर जो है नेरली 80 परसेंट जो है 70-80 परसेंट एलेक्टराइट और नूट्रियंट यहास PCT में अब्जाब हो जाते हैं PCT में help करता है कि इसमें maintain the pH and ionic balance of the body क्योंकि एक्स्टा जो चीजी चलेगे वहापस रिप्जाब पी सीटी में होता है उसके बाद की नमबर रहता है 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 लेलोप का अगर के चीजी चीजी अपर जारे उसका में, यह बहुत काम है, डिसेंटिंग लिंब फ लूप फ हैंले, पर्मियेब लोट वारे इसके तुरू आ जा सकता है अगर एक मैक्सम सीज़े अफ़र होगा है ये PCT में जो बची कुछी है वो Descending Lamp अफ़लूप अफ़ले में अफ़र हो जाती है जो Ascending फिर उपर चटने वाला portion है दो पाइप ये PCT के बाद ये हो गया Descending Lamp ये है ये Descending और ये Ascending तो Ascending के लिए कुछ बचता ही नहीं है और रेट रेप्ज़र्स होने के लिए Descending में वाटर का एप्ज़र्शन हो चुका है बट इसमें एक्टेवल ट्रांस्पोर्ट कर सकते हैं अगर कुछ मिनरल चले जा रहा है और बोड़ी कुन की जरुबाद है तो वह Ascending Limb से भी एप्ज़र्ब के जा सकते हैं Actively मतलब एनर्जी के साथ एनर्जी देखें उसी बात आता है इसमें जो कुछ पसी कुछी चीजी हो सब वापस ले ले जाते हैं अगर पास एक्सस वाटर है तो वह वाटर जादर ही एप्ज़र्ब नहीं किया जाता है बढ़ उसना कोशिश होती कि जितना भी एप्ज़र्ब किया से कि वाटर वहां से ले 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 जाए तो होगा Concentrated Urine का formation It also play a role in the maintenance of the pH and ionic balance of the body यह था Kidney Kidney की यूनिट नेफरो नेफरोट में हैं Glomerulus फिर उसके अंदर बुच चलाए का structure बॉमन कैपसूल तोनों में कोना थे महल पेगी इन कैपसूल फिर आगा आते हैं Tubule PCT मतलब प्रोक्सिमल कोनेट टूबल हैं लेकी लूप फिर DCT लास्ट थे क्लेक्टिंग डग्ट यूरी इनफार्मेसन या उता है ब्लड के फिल्टरसन या उता है अगर किड्नी प्रफरली वर्क ना करे तो डायल से सियां करने पड़ती है क्योंकि फिल्टरसन दुरूरी है क्योंकि एकस्ट दो चीजिया उनों बाद निकालना है दुरूरी है